नमस्कार, ATN LIVE में आपका स्वागत है और मैं कैलाश कश्यप एक ज्वलंत मुद्दे को लेकर के आपके सामने आपकी अदालत में बैठा हुआ हूँ। और आज सबसे बड़ा घिनौना मजाक जो चल रहा है बिहार में वो है शराबबंदी को लेकर के। पिछले दो तारीख से, दो नवंबर से लेकर के आज पाँच नवंबर यानी कि कुल तीन दिनों में पैंतीस लोगों की जान जा चुकी है इस जहरीली शराब से। और आज जिनके घर में दिवाली खुशियाँ की, खुशियों की सौगात लेकर के आने वाली थी, आज उनके घरों में मातम मनाया जा रहा है। तो आखिर इस मातम का जिम्मेवार कौन है? ये सवाल आज पूरा बिहार पूछ रहा है, जानने का प्रयास कर रहा है कि आखिर इस शराबबंदी क्या वाकई जो शराबबंदी बिहार में लागू है, शराबबंदी वाकई बिहार में लागू है या अगर आज भी शराब धड़ल्ले से बिक रही है तो इसका जिम्मेवार कौन है? आज भी धड़ल्ले से बिक रही शराब को पी करके लोग जान गंवा रहे हैं तो इसके जिम्मेवार कौन है? ये सारे सवाल को लेकर के आज पूरा बिहार जो देश, जो बिहार के मुखिया हैं नीतीश कुमार की तरफ देख रहा है कि आखिर वो क्या जवाब देते हैं। लेकिन उनका जो जवाब आया है वो बड़ा ही नकारात्मक, गैर जिम्मेवारी से भरा हुआ जवाब था। खैर, इस मामले को लेकर के जनता, जो आम लोग हैं, जो आम लोग हैं, जो खास लोग हैं, वो क्या सोचते हैं, और इसी सवाल को लेकर के हम बैठे हुए हैं अभिषेक, अभिषेक सिंह के पास। अभिषेक जी, आप बताइए कि जिस तरह से अभी जो अभी जो खबरें आ रही हैं कि बिहार में कुल 35 लोग सिर्फ तीन दिनों में, दो तारीख से लेकर के आज पाँच तारीख अभी चल रहा है, इस तीन दिनों में 35 लोगों की जान जहरीली शराब पीने से चली गई है। तो बिहार में जब शराब बंद है तो ये जहरीली शराब आ कहाँ से रही है? और जब आ, जब इस तरह की बात है तो ये लिपापोती करके छोटे-छोटे लोगों को सस्पेंड करके, क्या ऐसा नहीं लग रहा है कि सरकार लिपापोती कर रही है?
जी कैलाश जी, सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद दूँगा। बराबर समसामयिक और ज्वलंत मुद्दा को लेकर आप लोगों के बीच जाने का काम करते हैं और जनता की बात ज़मीनी हकीकत को सरकार के कानों तक पहुंचाने का काम करते हैं। निश्चित तौर पे 2006 में शराबबंदी पूरे बिहार में हुई, सभी दलों के लोग रोड पे आके वहाँ मानो 2016 में हुई और सभी दलों के लोग सड़क पे आके मानव श्रृंखला जो बनी थी उसमें मुख्यमंत्री के साथ कदम से कदम मिलाकर चले थे और सबने इसको स्वीकार किया था।
नहीं नहीं, 2016 में, 2000 जी जी जी
लेकिन बहुत ही दुखद है और ये सत्य है, इसको स्वीकारने में कहीं किसी को हिचक नहीं होनी चाहिए कि शराबबंदी तो हुआ, लेकिन शराब आज भी यत्र तत्र सर्वत्र उपलब्ध है। आप यहाँ बैठे हैं, अगर आप यहाँ चाहें और आप यहाँ शराब उपलब्ध करा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि शराबबंदी के नाम पे सरकार ने जो एक ढोंग रचा हुआ है, आप अगर सिवान की बात करें, आपको याद होगा कि एक सीके अनिल और रत्न संजय डीएम और एसपी हुआ करते थे, तो सीसवर में कोई बंदा चलता था बाइक पे तो हेलमेट लगा के चलता था। इतनी गंभीरता थी कानून के प्रति, व्यवस्था के प्रति। तो अगर मुख्यमंत्री गंभीर है शराबबंदी को लेकर, तो फिर जिलों में शराब मिल कहाँ से रहा है, प्रखंडों में शराब मिल कहाँ से रहा है? इसके लिए पूरी तौर पर बिहार सरकार और प्रशासन, जो लोकल प्रशासन है, थानेदार है, वो जिम्मेदार है जो उनके संरक्षण में शराब का व्यापार फल फूल रहा है।
अभिषेक जी, अभी आपने कहा कि अगर मुख्यमंत्री गंभीर होते तो ये हालात नहीं होते। आपको क्या लगता है कि मुख्यमंत्री वाकई गंभीर नहीं है इस मामले को लेकर के?
कैलाश जी, मैं आपसे कहना चाहूँगा, आपके चैनल के माध्यम से देख के अटपटा लगता है कभी, हालांकि सीनियर मोस्ट नेता हैं, कई बार विधानसभा में जाने का उन्होंने काम किया और हमारे माननीय मुख्यमंत्री के काफ़ी करीबी भी हैं। मैं बरहिया के पूर्व विधायक का बात कर रहा हूँ। वो अभी दो दिन पहले भी उनका एक वीडियो वायरल हुआ और देसी और विदेशी की बात हो रही है उसमें, और वो पूरा देश और पूरा विदेश देखा। एक तो पूरे बिहार का उन्होंने जो एक गरिमा जो है एक सदस्य, पूर्व विधानसभा सदस्य की, उसको उन्होंने ख़राब करने का काम किया। तो वो व्यक्ति जब लगातार, ये पहली घटना नहीं है, पहले भी कई तरह की घटनाएं घट चुकी है, आप लोग भी उनका इंटरव्यू लिए होंगे, तो वो शराब का ग्रहण करने के बावजूद अगर उनके ऊपर आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो क्या आप मान सकते हैं कि हमारे मुखिया गंभीर हैं? क्या मुख्यमंत्री के आंखों के आगे आपका वो चेहरा?
तो ये तो ये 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 तो कहा जाता है कि वो जि, जिन शख्स की बात कर रहे हैं, श्याम बहादुर सिंह की, श्याम बहादुर सिंह के बारे में कहा जाता है कि वो मुख्यमंत्री के काफ़ी करीबी हैं, मुख्यमंत्री के दुलरुआ, ये एक शब्द है भोजपुरी का, मुख्यमंत्री के दुलरुआ भी हैं और इसीलिए उन पर कार्रवाई नहीं होती है।
तो जी सर, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि फिर शराबबंदी का ढोंग इस बिहार में रचा जा रहा है और मुख्यमंत्री जी कहीं ना कहीं गंभीर नहीं है। जब वो अपने ऊपर कार्रवाई नहीं कर सकते हैं तो उनको गैरों पर कार्रवाई करने का, गैर है कौन उनका? पूरा राज्य उनका है, पूरे राज्य की जनता उनकी है। तो अगर वो सक्षम व्यक्ति पर कार्रवाई नहीं कर सकते हैं तो कमज़ोर व्यक्ति पर कार्रवाई करने का सरकार और प्रशासन कोई नैतिक अधिकार नहीं है। आज जिन घरों में लोग मर गए हैं, उनकी आप कल्पना कीजिए उन परिवारों की, उन कस्बों की, क्या वह दिवाली मनी होगी? हम और आप तो दिवाली मनाए, मुख्यमंत्री जी दिवाली मनाए होंगे, लेकिन उन घरों में चूल्हे नहीं जले होंगे। तो मुझे निश्चित तौर पर लगता है कि जो कार्रवाई चौकीदारों पर हो रही है, थानेदारों पर हो रही है, जो सक्षम व्यक्ति है, जो पीछे के सफ़ेद पोश लोग हैं।
आज भी अभिषेक जी कहा जाता है कि हमारे यहाँ एक रिवाज है, भले ही हम इक्कीसवीं सदी में हैं, चांद पे जाने की बात कर लेते हैं, लेकिन आज भी ये रिवाज है कि गांव में अगर किसी की मौत हो जाती है तो हमें लगता है कि गांव के किसी घर में चूल्हा नहीं जलता है। आज जिस गोपालगंज की हम बात कर रहे हैं कि जिस गोपालगंज में सत्रह सत्रह लोगों की मौत हो गई, कई लोग को, लोगों की आँखों की रोशनी चली गई है, उस पूरे गाँव का क्या हालात हो?
आपके मद्य निषेध मंत्री जो हमारे सुनील जी, उन्होंने भी स्वीकार किया है कि 40 लोगों की मृत्यु हुई है विगत 21 दिनों के भीतर में, उन्होंने स्वीकार किया है। निश्चित तौर पर इस वक्त वह मद्य निषेध मंत्री को जाना चाहिए था, बिहार सरकार के मुख्यमंत्री को जाना चाहिए था और उन परिवारों को आँसू पोंछने का काम करना चाहिए था। एक संवेदनशीलता दिखानी चाहिए थी मुख्यमंत्री जी को और सरकार को। और सही कहा आपने, गांव में जहाँ एक व्यक्ति मर जाता है तो अगल बगल नहीं चूल्हा जलता है, तो यहाँ तो दर्जनों लोग काल को समा गए हैं। तो निश्चित तौर पे एक बहुत ही दुखद घटना है। इस दुखद घटना की जितनी निंदा की जाए वो कम है और इसमें सरकार को भागीदार बनना चाहिए।
अभी हमारे यहाँ पिछले दिनों आपने देखा कि लगभग बाईस तारीख की बात हम कर रहे हैं, शायद गुठनी में गुठनी में पाँच लोगों की जहरीली शराब से मौत हो गई। और गुठनी का ये जो बेलौर इलाका है जहाँ उन लोगों का घर है, वहाँ से महज एक किलोमीटर के बाद से ये बॉर्डर का इलाका है उत्तर प्रदेश का, और वहाँ से एक किलोमीटर उत्तर प्रदेश है। तो वहाँ गांव के लोग बता रहे थे कि धड़ल्ले से शराब यहाँ जब चाहे आप जितना चाहे मिल जाता है। सबसे बड़ी बात है, और उसमें एक थाना प्रभारी, गुठनी के थाना प्रभारी और एक जमादार को जो गांव में फेरी लगाता है, सब देखता है, उसको सस्पेंड किया गया। आ, क्या ये उचित कार्रवाई थी या जैसे मुख्यमंत्री जी ने स्वयं कहा था कि अगर जिस जिले में शराब की अगर किसी की मौत होती है या कोई बड़ी खेप पकड़ी जाती है तो वहां पे सीधे एसपी साहब पर कार्रवाई होगी। आखिर ये कार्रवाई सिवान में क्यों नहीं हुई? पांच लोग मर गए, ये कार्रवाई क्यों नहीं? अभी गोपालगंज में सत्रह लोगों की मौत हो गई, बेतिया में तेरह लोगों की मौत हो गई, मुजफ्फरपुर में छह लोगों की मौत हो गई। आखिर मुख्यमंत्री जी मौन साधे हुए क्यों हैं?
देखिए, प्रथम दृष्टया तो मुझे ये लगता है, जो लोगों से जानकारी मिलती है, बिना थानों की मिली भगत से इस तरह का काम नहीं हो सकता है। लोकल थाने अपने सही का गुठनी हमारा बॉर्डर एरिया है, वहाँ से
आप मानते हैं कि थाना मिला हुआ है तभी इस तरह से काम हो रहा है?
जी, निश्चित तौर पे बिना थाने के मिली भगत के आप इस तरह का काम नहीं कर सकते हैं। और वैसे लोग उन थानों से मिले हुए हैं। जब घटनाएं घट जाती हैं तब हाय तौबा मचता है, आज सस्पेंड हुए थानेदार, फिर कल कहीं ना किसी आप देखिएगा आप ही के जिले में किसी थाने में वो पदस्थापित होंगे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये कोई बहुत बड़ी कार्रवाई नहीं हुई। मुझे लगता है क्यों नहीं उनके ऊपर 302 की कार्रवाई की जाए, अटेम्प्ट टू मर्डर।
जी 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 बिल्कुल।
इस तरह की जब हम कदम उठाएंगे तब जाके लगेगा लोगों में एक डर होगा, अधिकारियों में एक डर होगा। और कैलाश जी, मैं एक और बात आपसे कहना चाहता हूँ, आज तो पूरी तरह से अधिकारी सरकार चला रहे हैं, जनप्रतिनिधि की भूमिका नगण्य है आज मतलब इस सूबे में।
तो जब सरकार चला रहे प्रशासनिक पदाधिकारी तो सारी प्रशासनिक पदाधिकारियों की ज़िम्मेदारी बनती है। आज विधायक एमपी के भी कोई बहुत ज़्यादा वजूद अधिकारियों की नज़र में नहीं, जो मैं देख रहा हूँ और जो मुझे पता चलता है जाने के बाद, लोगों से मिलने के बाद। तो ऐसे अधिकारियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए ताकि एक मैसेज जाए जनता में और अधिकारियों में।
तो ये क्या माना जाए कि 2005 में जब नीतीश कुमार आए थे सत्ता में लालू यादव को हटा करके, और उस समय के नीतीश कुमार में और आज के नीतीश कुमार में काफ़ी अंतर दिखाई दे रहा है?
मैंने उस समय भी बोला था, किसी ने पूछा था मुझसे, जब गठबंधन हुआ लालू जी का और नीतीश जी का, तो ला रह गया नीतीश जी के पास और ऑर्डर चला गया था लालू जी के पास, और शायद उस समय से जो डिसऑर्डर हुआ बिहार में वो अभी तक पटरी पर नहीं चढ़ पाया है। और सही कहा, लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो आज है, आप याद कीजिए पंद्रह साल पहले, उससे कम स्थिति अभी सिवान की नहीं है, आ उससे ज़्यादा ही होगी।
उससे ज़्यादा है। कोई दिन ऐसा नहीं होता है कि किसी की गोली मार करके हत्या नहीं हो।
हत्या नहीं होती है, कोई सुरक्षित नहीं है। अभी टाटा मोटर के अधिकारी आ रहे थे दिवाली के दिन पहले, तो आए दिन गोलियां चल रही है, लोग बच रहे हैं, अपने भाग्य से बच रहे हैं। कानून व्यवस्था पूरे बिहार में फेलियर है।
आपने देखा कि अभी अभिषेक जी से हमारी बातचीत हो रही थी शराब को लेकर के, जिसमें अब तक सिर्फ तीन दिनों में बिहार में 35 लोगों की मौत हो चुकी है और ये बड़ा ही दुखद मामला है। लेकिन इसके बावजूद कहीं भी सरकार कोई चीज़ जिम्मेवारी लेने को तैयार नहीं है। नीतीश कुमार 2005 में सत्ता में आए थे और 2021 तक इस लंबे सफ़र के दौरान जब 2016 में शराबबंदी हुई थी, नीतीश कुमार को उस समय ज्ञान आया कि शराब बंद होना चाहिए। लेकिन 2005 से और 2011 का जो वक्त था, अगर उसमें आप जब गूगल पे जा कर के देखेंगे कि उस समय कितनी दुकानें 2005 में चल रही थी और 2015 16 से शराबबंदी हुई, उस समय कितनी दुकानें थी, तो आपको लगेगा कि नीतीश कुमार ने जिस गांव में एक शराब की दुकान से पूरे गांव का काम चल जाता था, वहां पे नीतीश कुमार ने चार-चार दुकानें खुलवाने का काम किया। और ये उस समय राजस्व की बात होती थी कि राजस्व कहाँ से आएगा। खैर 2016 में सरकार ने इस पूरे शराब पर रोक लगाते हुए शराबबंदी लागू कर दी, लेकिन शराबबंदी लागू हुई सिर्फ और सिर्फ उन छोटे परिवारों पे जो डेली कमाने वाले लोग हैं, डेली खाने वाले लोग हैं। उन लोगों को आज अगर कहीं से आज भी शराब उन्हें चाहिए, उसके बिना वो रह नहीं सकते हैं। और ये आदत बिगाड़ने का काम अगर किसी ने किया तो वो हम खुल के कहेंगे कि नीतीश कुमार जी ने किया, भले ही उन्होंने 2016 से शराबबंदी कर दी, लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर ये जो लोग मौत, जिनकी मौत हुई है, 35 लोग अब तक तीन दिनों में आ, मौत के गाल में समा चुके हैं और अभी भी कई लोगों की हालत खराब है। अभी ये देखना होगा आगे कि और इसमें से कितने लोगों की जान जाती है। लेकिन नीतीश कुमार को बिहार की जो शराबबंदी है उसे समझने की जरूरत है। ये शराबबंदी ठीक वैसे ही है जैसे हम भगवान को याद करते हैं और भगवान कहीं नहीं है, लेकिन भगवान सब जगह उपलब्ध है। इसी तरह से बिहार की शराबबंदी है। देखना है नीतीश कुमार की आंख कब खुलती है या कुछ अभी और लाशें देखने के बाद कहीं उनको चेत आए, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।